भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इस वक्त एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, सुनते हैं Ravi Shankar Prasad क्या कह रहे हैं।
Nation. One nation means one language, one tradition, one culture. Then only it is nation. India is not a nation but a subcontinent. ये माओवादी विचारधारा है आपकी जानकारी के लिए। Tamil is one nation, Odia is one nation. फिर कहते हैं, if this is your Jai Shri Ram, if this is your Bharat Mata की जय, we will never accept that Jai Shri Ram and Bharat Mata. Tamil don't accept, you go and tell we are enemies of Ram. हमने उनके तमिल भाषण का पूरा अनुवाद मेरे पास है, मैं रिपीट कर रहा हूं। If this is your Jai Shri Ram, if this is your Bharat Mata की जय, we will never accept that Jai Shri Ram and Bharat Mata की जय। Tamil Nadu won't accept, you go and tell we are enemies of Ram. ये महाशय वही है जो टू जी घोटाले में भयंकर आरोपी थे। लोअर कोर्ट का एक फैसला आया है, which in my considered view as a student of law is a seriously questionable judgment. Appeal pending है, आप जानते हैं उसके खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट में। और मैं उस महकमे का मंत्री रहा हूं, तो ये जो मंत्री थे तो क्या-क्या इन्होंने किया काफी जानकारी है। लेकिन मेरा सवाल यह है कि ये टिप्पणी उनके एक नेता की है, इसके पहले स्टालिन की थी, वो एमपी भी है, संविधान की शपथ ली है। कांग्रेस पार्टी से पूछना चाहूंगा, राहुल गांधी से, सोनिया जी से, प्रियंका से, खड़गे साहब से, आप इसको सही मानते हैं? क्योंकि आपको मोदी जी को हटाना है इसलिए उनको गाली पड़ते हैं, अलग विषय है। लेकिन ये जो शब्द we are enemies of Ram, क्या इससे आप एग्री करते हैं? If you से भारत माता की जय, we will never accept it. मैंने सुना है राहुल गांधी आज उज्जैन जा रहे हैं महाकाल का दर्शन करने। तो हमारे संजय मयूख जी बहुत बड़े भक्त हैं महादेव के, हम लोग भी हैं। तो वहां जा करके तो महादेव की स्तुति करेंगे ना राहुल गांधी, जय महादेव बोलेंगे ना, तो बोलेंगे तो इसको कैसे एक्सेप्ट करते हैं? कांग्रेस पार्टी के लोग दिखावे के लिए जाते हैं मंदिर में, और भारतीय आस्था, भारतीय ईश्वर की पद्धति, हमारे संस्कार, इन सबों का अपमान करते हैं या खामोश रहते हैं। यह है बड़ा सवाल। इसलिए ये india गठबंधन या तो भारत के आस्था, संस्कार, संस्कृति, सनातन के अपमान पर चुप रहता है, मौन स्वीकृति, या बोलने की हिम्मत नहीं कर पाता क्योंकि चुनाव जीतना जरूरी है। तो क्या कांग्रेस पार्टी और उनके सहयोगी किसी हद तक जाएँगे? और एक बड़ा संवैधानिक सवाल मैं उठाना चाह रहा हूँ, क्योंकि संविधान की बहुत दुहाई देते हैं। संविधान में लिखा हुआ है india that is Bharat. Bharat को एक संवैधानिक एकता संविधान में दी गई है और जितने भारत के स्टेट्स हैं उनका नाम उसमें है, जितने भारत की भाषा है उनको विशेष दर्जा दिया गया है। तो यही तो विविधता में एकता का मूर्त रूप संविधान में है।